मध्य परदेश के ग्राम मनलेश्वर के अनूप दुबे एक बार फिर अपनी वीडियो को लेकर चर्चा में है परदेश के मुखे मंतरी कमल नात पर तंच कस्ते हुए अनूप ने अपने खेट पर बनाए दो मिनट का वीडियो इन गिनों सोशल मीडिया पर चम कर वाइरल हो रहा है इससे पहले जून 2018 में अनूप दुबे भाजपा की शिवराज सरकार की योजनाओ की तारीफ करते हुए सोशल मीडिया पर वाइरल हुए वीडियो से चर्चा में आये थे जिसे ततकाले मुख्य मंतरी शिवराज सिंग चोहान ने ट्वीटर पर अनूप की तारीफ भी की थी उसके बाद मिलने के लिए अनूप को सीम हाउस भी बुलाया था दरसल 22 अगस्त को कमलनाद सरकार को चुनाओ पूर्व की ये वादो को याद दिलाते हैं करज माफ करने की अपील करने के साथ ही वर्तमान समय में किसानों की पीडा से भी रूबरू कराते हुए एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ था दरसल हम बात कर रहे हैं मध्य परदेश के देवास जिले के मंडलेशवर के 36 वर्ष अनूप तुबे जिसके पीता जी का शिक्षक पत से रिटार्मेंट हो चुका है जबकि बड़ा भाई वो अनूप मिलकर खेती करते हैं जबकि छोटा भाई अतिती शिक्षक है परिवार के लालन पालन के लिए अनूप भजन मंडली में भजन वक कता सुना कर अपने परिवार का पालन पोशन करते हैं कमलनाथ सरकार को लेकर वीडियो वाईरल होने के बाद एक बार फिर चर्चा में आये अनूप दुबे ने इस से पहले पूर्व सियम शिवरा सिंग चोहान की तारिफ करते हुए सरकार की उपलब्दी बताई थी वहीं दूसरी और कमलनाथ सरकार को लेकर उनके वाईरल हुए वीडियो में कमलनाथ सरकार को उनके चुनावी वादों की याद दिलाई जा रही दोनों ही वीडियो को देखी एक में जहां भाजपा की शिवरा सरकार की तारिफ की जा रही है तो दूसरे कमलनात सरकार को उनके वादे याद दिलाया जा रहा है करज माफ करने की बात की जा रही है गेहु चामल सकर बीपी एल से मिल जाते हैं जब से है सिव राज मेरो मन नहीं घबराते हैं देखिए मैं अनुक दूबे ग्राम मंडलेश और तेशिन खाते गाउं जिला देवास का होकर हमारे माननी मुख्यमंत्री शिराज सिंग जी चोहन के कारेकाल की प्रसंसा करते हुए एक सवया बनाया है जो आप सभी ध्यान से सुनें ओ राज बीजेपी को एसो भयो सिव राज कभी अब हार ना पावे मध्य प्रदेश की सारी बेहन को वो भया बन्यों सारे फर्ज निभावे जब जब भीव है मामा बने वह तब दब खाते में पैसा डलावे निर्धन के घर कन्या दिखे मामा सिवराज जीवा को ब्याह करावे दीनन को दीना नात बन्यों है रहने को पक्के माकान बनावे रहने को घर और ब्रद्दा को पैंसन बिद्वा को कल्यानी नाम दिलावे बिजली मिले भर पूर हमें सिवराज के राज में कष्ट ना पावे धान बिके बाको दाम मिले उस धन को बोनस खाते में आवे मध्धि प्रदेश मेरो एसो देश जहां चाहू और विकास दिखावे अनु कह सारे देश की जनता से भारत में फिर से मोदी ही आवे कर्ज माफ किया जाए समर्थन मूल दिया जाए हम पे कमलनाथ थोड़ा ध्यान दिया जाए हम पे कमलनाथ थोड़ा ध्यान दिया जाए कर्ज माफ किया जाए समर्थन मूल दिया जाए हम पे कमल नाथ तोड़ा ध्यान दिया जाए साल भर से परसान हो रहे बड़ी मुस्किल से खेत अपने बोह रहे आई फसलों में ऐसी बिमारियां सोया बिन खेत के पीले हो रहे हो भी कमंगते नहीं हक हमारा है ये गाम फसलों का हमको उचित दे दो इनसाफ किया जाए हमें लाब दिया जाए रुका हुआ बोनस ततकाल दिया जाए आपका सुब नाम क्या है जी मेरा नाम अनूब दुबे है बंडित अनूब दुबे और खातेगाउं तेशिल के ग्राम मंदलेश्वर का इस्थाई निवासी हूँ इस आपने जो कवीता गाई है इसको गाने का उद्देश क्या था सर ये मूल उद्देश ये है कि हम छोटे किर्शान हैं और हमारे पास खेती के अलाबा उदर कोशन का कोई दूसरा साधन नहीं है और जो है अभी फिलाल में हम किसान लोगों की फसल भी आदी फसलों में तो फली नहीं आई और आदे जो बिमारियों से खराब हो गए पानी के कारण और पहले भी हमारा समर्थन मूल में हमारी फसल नहीं भिक पाई इसके कारण हमको बहुत घाटा गया और जो उराज जी के राज में हमको जो लाब मिला था वो लाब हमको मिलनी पा रहा है तो अब हम किस से अरदास लगा है वो हमारे राज जी के हमारे मुखिया हैं अब उनके अलाब हम किस से कह सकते हैं हमारा दर्द है इसलिए मैंने अपने दर्द को इस कभीता में संजोया है ताकि हमारी आवाज उन तक पहुंचे सभी किसान भाई इससे पिडित हैं पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाएं